जय हिंद, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार और इस वीडियो में अभी हम डिस्कस करने जा रहे हैं sintex industries limited company के बारे में। sintex industries के बारे में देखिए समय समय पर बातें होती रही रहती है, क्योंकि इस कंपनी में हमारे और आपके जैसे जो रिटेल निवेशक हैं उन रिटेल निवेशकों का पैसा इस स्टॉक में ज़्यादा लगा हुआ है और पैसा फंसा हुआ है, इसलिए इस कंपनी के बारे में बातें करनी काफ़ी जरूरी है। और अभी जो बातें करने जा रहे हैं हम लोग इसके बारे में, वो इसलिए क्योंकि अभी कंपनी क्वार्टर थ्री के नंबर आए हैं। क्वार्टर थ्री के नंबर कैसे आए हैं उसके बारे में तो मैं आपको बताऊंगा, साथ में यह भी बताऊंगा कि ये जो नंबर आया है इसके बेसिस पर आने वाले समय में कंपनी के शेयर प्राइस में कितना तेज़ी देखने को मिलेगा और तेज़ी देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इन सभी मुद्दों पर एकदम विस्तार से इस इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। तो चलिए sintex industry के बारे में शुरुआत करते हैं कंपनी के शेयर प्राइस से। तो कल के दिन देख सकते हैं दो रुपये पचपन पैसा पर कंपनी के जो शेयर प्राइस है क्लोजिंग दिया है। और एक एक बात मैं आपको यहाँ पर बताऊँ तो ये जो चार्ट देख रहे हैं sintex industries का, आप चार्ट देखने से शायद आपको समझ में आया कि यहाँ पर जब आप देखेंगे तो जिस प्राइस पर ये ओपन हुआ था यानी दो रुपये पचपन पैसा पर, उसी प्राइस पर इसने क्लोजिंग दे दी है। इसलिए इस कंपनी का चार्ट देखेंगे इसे सपाट दिखाई दे रहा है। यदि कंपनी में मूवमेंट होता, शेयर प्राइस में मूवमेंट होता तो इसका प्राइस ऐसे ऐसे आपको दिखाई देता है, लेकिन जहां पर ओपन हुआ था वहीं पर इसने क्लोजिंग दे दी है। ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। यहाँ पर देखेंगे तो पिछले सिक्स मंथ में जो स्टॉक है तकरीबन पैंसठ परसेंट के आसपास टूटा है। हालांकि पिछले सिक्स मंथ की बात करना जरूरी नहीं, क्योंकि आपको पता है कि ये स्टॉक डिलिस्ट हो गया था और दोबारा रिलिस्ट हुआ है बारह दिसंबर दो हज़ार बाईस को। तो हम लोग फिर एक मंथ का इसका देखते हैं, एक मंथ में जब से तकरीबन ये दोबारा से शेयर मार्केट में रिलिस्ट हुआ तब से कितना रिटर्न निकाल कर दिया है। यदि उसकी बात करें तो देखेंगे एक मंथ में कुछ रिटर्न निकाल कर नहीं दिया, तकरीबन तीस परसेंट के आसपास इस स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रहा है। और इसके पीछे वजह है कि अभी इसमें नए बायर एक्टिव नहीं हो रहे हैं, क्योंकि नए लोग इस कंपनी में आएंगे नहीं, अभी इसकी स्थिति काफ़ी ख़राब है। जो पुराने लोग हैं वही लोग धीरे धीरे इस स्टॉक से बाहर निकलना चाह रहे हैं। इसी वजह से स्टॉक में देखेंगे तो पिछले एक सप्ताह में तकरीबन साढ़े सात परसेंट गिरावट देखने को मिली है। और देखेंगे तो ये स्टॉक अभी लोअर सर्किट में आपको चलते हुए दिखेगा। इस तरह का जब चार्ट पैटर्न बने तो आपको समझ जाना चाहिए कि स्टॉक अभी लोअर सर्किट में चल रहा है। और जब लोअर सर्किट में होता है तो आप उस कंपनी के किसी भी कंपनी जब लोअर सर्किट में कोई भी कंपनी तो उसके शेयर को बेचकर बाहर नहीं निकल सकते हैं। और जैसे मैंने बताया कि एक दिन में तकरीबन दो परसेंट के आसपास स्टॉक में गिरावट देखने को मिला है। अब बात करते हैं हम लोग कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर के। यदि आप यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे तो इस कंपनी के काम के बारे में बताते हैं कि जो sintex industries कंपनी है देखेंगे तो ये टेक्सटाइल सेक्टर से बिलोंग करती है और यार्न तथा टेक्सटाइल प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चर करती है। तो ये उतनी काम की बात नहीं, सीधे हम लोग चलते हैं क्वार्टर थ्री के नंबर कैसे आए हैं और उसके बारे में बात करते हैं। तो देख सकते हैं यह है कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट। और यहाँ पर यदि मैं आपको दिखाऊं तो इस कंपनी के जो टोटल सेल्स हुआ है इस क्वार्टर में, आप यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी का जो सेल्स है दिसंबर क्वार्टर में छः सौ चौहत्तर करोड़ के आसपास हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर टू में छः सौ बानवे करोड़ के आसपास हुआ था। और उसके पहले क्वार्टर में यानी क्वार्टर वन में आठ सौ सतासी करोड़ के आसपास कंपनी का सेल्स हुआ था। आप देख सकते हैं क्वार्टर टू क्वार्टर कंपनी का जो सेल्स है कम होते जा रहा है और इसके पीछे वजह यह है कि कंपनी का कारोबार इन दिनों अच्छे से चल नहीं रहा है। और अभी भी आपको पता है कि ये कंपनी का विवाद एन सी एल टी में चल ही रहा है, कंपनी अभी दूसरे लफड़ा में उलझी हुई है, तो कंपनी का कारोबार नहीं चल रहा है, जिसकी वजह से कंपनी का सेल्स नहीं हो रहा है। और जब सेल्स नहीं हो रहा है तो आपको मैं बताऊँ कि कंपनी का प्रॉफिट भी नहीं ही होगा। तो आप देख सकते हैं ये जो नेट प्रॉफिट है कंपनी का नेट प्रॉफिट कहते हैं, जो टैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है, यह भी देखेंगे तो माइनस में है, यानी कि कंपनी प्रॉफिट में लॉस में है। और देख सकते हैं लॉस आठ सौ सत्ताईस करोड़ के आसपास, जो कि पिछले क्वार्टर में दो सौ अठहत्तर करोड़ का लॉस था और उसके पहले सिर्फ दो सौ सात करोड़ का लॉस था। आसान भाषा में कहें तो कंपनी का जो लॉस है वो भी बढ़ते जा रहा है। एक तो कंपनी का सेल्स नहीं हो रहा है और दूसरा कंपनी का लॉस जो है लॉस धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है। ये अच्छी बात नहीं है, कंपनी का लॉस कम होना चाहिए था। और इन सभी जो निगेटिव पॉइंट है इसकी वजह से कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर है यानी कि ई पी एस, जिसको शॉर्टकट में ई पी एस कहते हैं, ई पी एस का मतलब होता है कंपनी एक शेयर पर एक साल में कितना रुपये कमा कर दे रही है, तो देखेंगे ये भी माइनस में ही बढ़ते जा रहे हैं। लॉसेज बढ़ने के पीछे की वजह भी ये भी है कंपनी का कर्ज, यहाँ पर बोरो लिखा है, बोरो कर्ज को इंग्लिश में बोरो कहते हैं। देखेंगे दिसंबर क्वार्टर क्वार्टर थ्री में कंपनी का जो कर्ज है बढ़कर छः हज़ार सात सौ चौवालीस करोड़ हो गया, जो कि पिछले क्वार्टर में छः हज़ार छः सौ सत्तर करोड़ था और उसके पहले इससे भी कम था। यानी कि ये जो कर्ज है, कर्ज की रफ्तार क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ती ही जा रही है, जबकि कर्ज धीरे धीरे कम होता तो काफ़ी बेहतर होता, लेकिन कर्ज कम होते हुए नहीं दिखाई दे रहा है। और उसके अलावा जो रिजर्व की बात करें यानी कि जो फ्री कैश फ्लो, जो कैश पैसा होता है, यह भी देखेंगे तो क्वार्टर टू क्वार्टर कम होते जा रहा है। तो कहीं ना कहीं इस कंपनी में निगेटिव चीज़ें ज़्यादा हैं और पॉजिटिव चीज़ें ज़्यादा हैं। अब बात करते हैं आसान भाषा में कि आपको sintex industries में करना क्या है। यदि sintex industries में आपका इन्वेस्टमेंट है तो देखिए sintex इंडस्ट्री में मैं आप मुझे पता है कि आपको ऑलरेडी बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया है, आप अभी इसमें लॉस में हैं। तो एक काम आप कर सकते हैं, इससे बाहर तो निकलने का कोई मतलब नहीं है। जब बहुत ज़्यादा नुकसान हो ही गया तो थोड़ा समय और दीजिए, क्योंकि कंपनी एन सी एल टी के विवाद से एक बार बाहर निकलेगी तब इसके समय इसके प्राइस में तेजी आने के चांसेज हैं। और एन सी एल टी में लगभग लगभग इसके विवाद का निपटारा हो गया है, थोड़ा समय और लगेगा, उसके बाद शेयर प्राइस में तेजी आते हुए आपको दिख सकती है। तो उम्मीद करता हूँ sintex industries के बारे में जो बातें मैंने आपको बताई अच्छे से समझ पा रहे होंगे। वीडियो और जानकारी पसंद आई होगी। मन में कोई सवाल है, कन्फ्यूजन है तो मुझको कमेंट में जरूर पूछिएगा, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करने के लिए आप मुझको Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।